उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। मैं प्रशांत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Examrays पे। दोस्तों इस वीडियो पे मैं बात करने वाला हूं current affairs के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम पे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो पे मैंने बहुत ही एक्सपेक्टेड और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इंक्लूड किया है जो आपके एग्जाम पे डायरेक्ट आ सकते हैं। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देख के, ठीक है, आप अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, यदि मैं आपसे पूछूं कि नाटो का इकतीसवां देश कौन सा बना है तो इसका आंसर क्या रहना चाहिए आप मुझे बताइए दोस्तों। बहुत ही सिंपल है। तो सबसे पहले तो आप मुझे बता दीजिए दोस्तों कि नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आपने बिल्कुल सही सोचा, आप रूस यूक्रेन वाली वार तो देखते ही होंगे, तो वहाँ पे नाटो का अक्सर यूज आ जाता है। तो आपको बता देना है कि नाटो का फुल फॉर्म क्या है। तो आपने बिल्कुल सही सोचा, नाटो का फुल फॉर्म होगा एन से क्या होगा, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, ठीक है, तो आप इसे याद कर लीजिए दोस्तों, नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। आप इसे नोट कर लीजिएगा कहीं पे, इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों बात करते हैं, नाटो एक तरह का सैन्य संगठन है, मैं आपको इसे भी बता देता हूँ, एक तरह का सैन्य संगठन है, तो आप इसे भी नोट कर लीजिएगा, एक तरह का सैन्य संगठन है। और इसकी स्थापना कब की गई थी, उन्नीस सौ उनचास पे इसकी स्थापना की गई थी। ये यदि इसके हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है दोस्तों, ब्रुसेल्स या फिर बेल्जियम पे है। ठीक है, कहाँ पे है दोस्तों, बेल्जियम पे इसका मुख्यालय है। तो आप इसे नोट कर लीजिएगा दोस्तों। इतना मैंने आपको नाटो के बारे में बता दिया। अब दोस्तों बात आती है मुद्दे की। यदि मैं आपसे पूछूं कि नाटो का इकतीसवां देश कौन सा बना है, तो आपने बिल्कुल सही सोचा, फिनलैंड नाटो का इकतीसवां देश बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, सिंपल है, आप सभी लोग इसे याद कर सकते हैं। इतना आप सभी लोग को याद हो गया ना दोस्तों। अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। तो दोस्तों यहाँ पे क्या बोला है, ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान। तो सबसे पहले क्वेश्चन तो यहीं पे बन गए कि ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान क्या है, ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया है। जैसे आपको पता होगा कि भारत का सर्वोच्च सम्मान क्या है, भारत रत्न है। उसी तरह से ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान क्या होता है, ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया होता है। तो आपको बताना है कि ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से किसे सम्मानित किया गया है। तो किसे सम्मानित किया गया है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, रतन टाटा जी को सम्मानित यहाँ पे किया गया है। ठीक है, रतन टाटा जी यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों रतन टाटा जी से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम पे पूछे जाते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, रतन टाटा जी को सन दो हज़ार पे पद्म पद्म भूषण का पुरस्कार दिया गया था, तो आप इसे नोट कर लीजिए दोस्तों। ठीक है, सन दो हज़ार पे पद्म भूषण का पुरस्कार दिया गया था और सन दो हज़ार आठ पे पद्म विभूषण का पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, पद्म विभूषण का पुरस्कार भी इन्हें दिया गया था, तो आप इन्हें नोट कर लीजिएगा दोस्तों। सन दो हज़ार पे पद्म भूषण और इसके बाद सन दो हज़ार आठ पे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, तो आप इन्हें नोट कर लीजिएगा दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन पे क्या पूछा गया था, ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से किससे सम्मानित किया गया था, तो आपका आंसर क्या रहना चाहिए, रतन टाटा जी को सम्मानित किया गया था। सिंपल है, आप सभी लोग इसे नोट कर लीजिए। अब दोस्तों बात करते हैं निम्न में से किस ग्रह में सबसे अधिक चंद्रमा है।
तो आप सभी लोग दोस्तों चंद्रमा देख के कंफ्यूज मत होइएगा, मैं आपको बता देता हूँ चंद्रमा मीन्स हो गए उपग्रह। आपको बताना है कि किस ग्रह के सबसे अधिक उपग्रह हैं। तो आपका आंसर क्या रहना चाहिए दोस्तों? आपने बिल्कुल सही सोचा, शनि। शनि यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा। शनि पे करीब कितने ग्रह हैं दोस्तों, कितने उपग्रह हैं शनि के? तो शनि के टोटल 145 उपग्रह हैं, तो आपको इन्हें भी नोट करना है। इसके पहले कौन सा ग्रह था दोस्तों? बृहस्पति था। बृहस्पति के भी बहुत ज़्यादा उपग्रह थे, लेकिन सबसे ज़्यादा उपग्रह अब किसके हैं? शनि के हैं, तो आपको इसे नोट कर लेना है। अब दोस्तों आपको बताना है कि एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत के लिए एकमात्र स्वर्ण पदक किसने जीता? तो आपका आंसर यहाँ पे क्या रहना चाहिए दोस्तों? दोस्तों यहाँ पे भारत के लिए एकमात्र शब्द आ गया है, इसलिए ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? अमन सहरावत। ठीक है, अमन सहरावत इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अमन सहरावत जी ने एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 पे भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। इनका संबंध किससे है? रेसलिंग से, तो आपको इसे भी याद रखना है। इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम पे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं, आपको बताना है कि स्टेटस ऑफ टाइगर 2022 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में बाघों की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? भारत में बाघों की संख्या कितनी है? इकतीस सौ सड़सठ बाघ भारत में वर्तमान में है। कितने बाघ है दोस्तों भारत में? इकतीस सौ सड़सठ बाघ भारत में हैं। दोस्तों आपको बताना है कि भारत के किस स्टेट पे सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं। तो आपको कुछ ज़्यादा सोचना नहीं है। टाइगर स्टेट किसको कहते हैं दोस्तों? आपको पता ही होगा, मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहते हैं। और मध्य प्रदेश में कितने बाघ है दोस्तों? मैं आपको बता देता हूँ, जो हाल ही में रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट के अनुसार भारत मतलब मध्य प्रदेश में सात सौ पचासी बाघ हैं। ठीक है, तो आपको इसे नोट कर लेना है। इसके बाद मध्य प्रदेश के बाद किसका नंबर आता है? कर्नाटक का। कर्नाटक में कितने बाघ है दोस्तों? करीब पाँच सौ तिरसठ बाघ हैं, तो आपको इसे भी याद रखना है। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको बता दिया कि स्टेटस ऑफ टाइगर रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत में बाघों की संख्या कितनी है? इकतीस सौ सड़सठ है, तो आपको इसे भी याद रखना है। दोस्तों बाघ रिपोर्ट के बारे में मैं आपको बता दूं, ये हर चार हर चार साल में एक बार ही होती है। ठीक है, ये जो रिपोर्ट आती है बाघ रिपोर्ट के बाघ रिपोर्ट आती है, ये हर चार साल में एक बार ही होती है। इसके पहले 2018 पे हुई थी बाघों की जनगणना। तो 2018 पे बाघों की संख्या कितनी थी? तो 2018 पे बाघों की संख्या थी उनतीस सौ सड़सठ और अब कितनी हो गई है? इकतीस सौ सड़सठ। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे 200 बाघ बढ़ चुके हैं। कितने बाघ बढ़ चुके हैं दोस्तों? 200 बाघ यहाँ पे बढ़ चुके हैं, तो आप यहाँ पे इसे देख सकते हैं। ठीक है, और बाघों की जो रिपोर्ट आती है कितने साल पे आती है? चार साल पे आती है, मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों आपको बताना है कि कोप इंडिया 2023 का अभ्यास भारत और किस देश की वायुसेना के बीच हुआ है। दोस्तों यहाँ पे कोप आ रहा होगा, कोप से आप सभी लोग ने अनुमान लगा ही लिया होगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों कोप इंडिया जो युद्धाभ्यास होता है भारत और अमेरिका की वायुसेना के बीच होता है। तो सिंपल है दोस्तों, आप सभी लोग इसे नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे क्या रहेगा दोस्तों, कोप इंडिया 2023 का अभ्यास किन किन दो देशों की वायुसेना के बीच हुआ था? भारत यहाँ पे मैंने लिख दिया इंडिया और यूएसए के बीच होता है, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे क्या बोला है, किस शहर में पूर्वोत्तर का पहला एम्स खोला गया है। दोस्तों यहाँ पे क्या बोला, पूर्वोत्तर यानी कि नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट जितने भी स्टेट है ना, उन स्टेट पे सबसे पहला एम्स कहाँ पे खोला गया। यहाँ पे एम्स की बात हुई है तो आपको बताना है कि जितने भी नॉर्थ ईस्ट राज्य हैं तो यहाँ पे कहाँ पे सबसे पहला एम्स खोला गया, तो आपको ये बताना है। ये अपना नॉर्थ ईस्ट होगा ना, आपको बताना है यहाँ पे कहाँ पे सबसे पहले एम्स खोला गया। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, गुवाहाटी पे सबसे पहले एम्स खोला गया, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा दोस्तों। दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि गुवाहाटी किस स्टेट पे पड़ता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, आपको याद भी होना चाहिए कहाँ पे है, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया ये जितने भी नॉर्थ ईस्ट स्टेट, स्टेट है ना, यहाँ पे ये जितने भी नॉर्थ ईस्ट स्टेट हैं यहाँ पे सबसे पहले गुवाहाटी पे ही एम्स खोला गया, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है, बताइए दोस्तों। तो आपने बिल्कुल सही सोचा, फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता है नंदिनी गुप्ता जी ने, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, नंदिनी गुप्ता जी ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं नदी के अंदर भारत के प्रथम मेट्रो ट्रेन किस शहर में शुरू की गई। क्वेश्चन पे क्या बोला है, नदी के अंदर भारत के प्रथम मेट्रो ट्रेन की शुरुआत किस शहर में शुरू की गई। तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा दोस्तों, आप सभी लोग थोड़ा सा सोचिए दोस्तों। इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको 10 सेकंड की टाइमिंग देता हूँ, थोड़ा सा आप सभी लोग थोड़ा सा दिमाग लगाइए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सोचा होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, नदी के अंदर भारत का प्रथम मेट्रो स्टेशन कहाँ पे खोला गया दोस्तों, कोलकाता पे खोला गया। और किस नदी पे खोला गया दोस्तों, मैं यहाँ पे कोलकाता लिख देता हूँ, कोलकाता मेट्रो स्टेशन पे बनाया गया नदी के अंदर, ठीक है। और ये जो है तो किस नदी पे बनाया गया है, हुगली नदी के अंदर, ठीक है, हुगली नदी के अंदर ये बनाया गया है मेट्रो, ठीक है। तो आपको इसे भी नोट कर लेना है, इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि विश्व के सबसे अधिक आपराधिक देशों की सूची में भारत की रैंकिंग कौन सी है। तो दोस्तों आपको बताना है कि विश्व के सबसे अधिक आपराधिक देशों की सूची पे भारत की रैंक कौन सी है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे भारत की रैंक है 77वीं, ठीक है। तो आपको इसे नोट कर लेना है, यहाँ पे भारत की रैंक कौन सी है, 77वीं। पहले स्थान पे कौन है दोस्तों, पहले स्थान पे है वेनेजुएला, वेनेजुएला, ठीक है, ये पहले स्थान पे है। दूसरे स्थान पे कौन है, Papua New Guinea, Papua New Guinea ये दूसरे स्थान पे है। और तीसरे स्थान पे क्या है दोस्तों, अफगानिस्तान। और इसी तरह की लिस्ट पे भारत कौन से स्थान पे है दोस्तों? भारत सतहत्तरवें स्थान पे है। तो आपको इसे भी नोट कर लेना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो आपराधिक रिपोर्ट होती है ना, किन किन चीज़ों को देख के बनाई जाती है, जैसे कि भ्रष्टाचार हो गया, ठीक है, मादक पदार्थों की तस्करी हो गया, हत्या हो गई, चोरी हो गए, इनको आधार बना के ये रिपोर्ट जारी की जाती है। तो आपको इसे भी ध्यान रखना है। अब दोस्तों बात करते हैं दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया। दोस्तों मैं आपको बता दूं, दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार की शुरुआत 2022 पे ही की गई थी और सबसे पहले दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे दिया गया था? नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था। तो आपको इसे भी नोट करना है, कभी कभी भी एग्जाम पे पूछा जा सकता है। तो नरेंद्र मोदी जी यहाँ पे पहले दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। अब दोस्तों बात करते हैं दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया। तो किसे प्रदान किया गया दोस्तों? आशा भोसले जी को प्रदान किया गया। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे लिख देता हूँ, आशा भोसले जी यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, इन्हें 2023 पे दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब दोस्तों बात करते हैं, आपको बताना है कि निम्न में से किस क्रिकेटर को Wisden cricketer of the year का पुरस्कार दिया गया। ठीक है दोस्तों, आपको बताना है कि यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, विजडन क्रिकेटर ऑफ ईयर का पुरस्कार किसे दिया गया दोस्तों? हरमनप्रीत कौर जी को दिया गया, जो कि वुमेन टीम की कप्तान है। तो आपको इसे भी याद रखना है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। ठीक है, विजडन क्रिकेटर ऑफ द पुरस्कार का खिताब किसे दिया गया दोस्तों? हरमनप्रीत कौर जी को दिया गया। तो आप इसे नोट कर लीजिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं सूडान में फंसे भारतीयों को भारतीयों को सुरक्षित वापसी के लिए भारत ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया। ठीक है, आपको बताना है कि जो सूडान पे भारतीय फंस गए थे उनको सुरक्षित वापस लाने के लिए भारत ने कौन सा ऑपरेशन चलाया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? ऑपरेशन कावेरी। ठीक है, यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? ऑपरेशन, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ दोस्तों कौन सा ऑपरेशन चलाया है, ऑपरेशन कावेरी। तो आपको इसे नोट कर लेना दोस्तों। अब दोस्तों बात आती है मुद्दे की। यदि मैं आपसे पूछूं कि ऑपरेशन गंगा क्यों चलाया गया था, तो ऑपरेशन गंगा कहाँ पे चलाया गया था दोस्तों? रूस यूक्रेन का जब युद्ध हो रहा था तो वहाँ पे जितने भी स्टूडेंट पढ़ रहे थे ना, उनको भारत वापसी लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया था। इसी तरह से बात आती है दोस्तों ऑपरेशन राहत। तो ऑपरेशन राहत कब चलाया गया था दोस्तों? यमन से भारतीयों को सुरक्षित लाने के लिए ऑपरेशन राहत चलाया गया था। अब दोस्तों बात करते हैं ऑपरेशन मैत्री की। तो ऑपरेशन मैत्री कब चलाया गया था दोस्तों? जब नेपाल पे भूकंप आया था, उस भूकंप से उस भूकंप से भारतीयों को सुरक्षित लाने के लिए ऑपरेशन मैत्री चलाया गया था। इसी तरह से अब बात आती है दोस्तों ऑपरेशन दोस्त। ऑपरेशन दोस्त अभी हाल ही पे हुआ था, तो आपका आंसर क्या रहना चाहिए दोस्तों? जो तुर्की पे भूकंप आया था ना, उनको अपन सहायता देने के लिए ऑपरेशन दोस्त चलाए थे। तो आपको इन्हें भी याद रखना है। इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम पे पूछे जा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं संजीता चानू का संबंध किस खेल से है।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इन पे नाडा की तरफ से अभी इन पे बैन लग चुका है। ये चार साल के लिए बैन हो गई हैं। लेकिन आपको बताना है दोस्तों, इनका संबंध किस खेल से है? तो किस किस खेल से है दोस्तों? वेट लिफ्टिंग, यानी कि भारोत्तोलन से इनका संबंध है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इनका संबंध किससे है दोस्तों? भारोत्तोलन, ठीक है, यानी कि वेट लिफ्टिंग से इसका संबंध है। तो आप इसे नोट कर लीजिएगा, वेट लिफ्टिंग यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अब दोस्तों बात करते हैं नाडा की। तो नाडा का फुल फॉर्म क्या होगा दोस्तों? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, ठीक है, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी है जो जितने भी खिलाड़ी होते हैं ना उनको इस टेस्ट से गुजरना होता है। अब दोस्तों बात करते हैं किस राज्य की कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग प्रदान किया गया। तो दोस्तों आपने कांगड़ा का नाम सुनते भी आपको याद आ गया होगा कि हिमाचल प्रदेश। तो आपने बिल्कुल सही सोचा, हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को जीआई टैग प्रदान किया गया है, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, भारत की तरफ से कांगड़ा कांगड़ा चाय को जीआई टैग कब प्रदान किया गया था? तो सन 2005 पे जीआई टैग इन्हें प्रदान किया गया था, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं, आपको बताना है कि महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो किसने जीता दोस्तों? तो मैं आपको बता देता हूँ, ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा। और ये कहाँ पे हुआ तो दोस्तों ये हुआ था साउथ अफ्रीका पे, ठीक है, साउथ अफ्रीका पे ये मैच हुआ था। और ये फाइनल मैच किसके किसके बीच हुआ था दोस्तों? साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था, जिस पे ऑस्ट्रेलिया जीत गया था, ठीक है। तो आपको इसे भी याद रखना है कि आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। अब दोस्तों बात करते हैं किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो की शुरुआत की गई। तो यहाँ पे क्या बात आई है दोस्तों, भारत की पहली वाटर मेट्रो की शुरुआत किस राज्य में की गई? तो आपने बिल्कुल सही सोचा, केरल। केरल पे पहली वाटर मेट्रो की शुरुआत की गई थी। और मैंने पहले इसके क्वेश्चन क्या बताया था दोस्तों, भारत के किस स्टेट पे नदी के अंदर मेट्रो स्टेशन बनाया गया था? तो कहाँ पे बनाया गया दोस्तों? मैंने आपको बताया था कोलकाता की हुगली नदी पे मेट्रो स्टेशन बनाया गया था। तो आपको इसे भी याद रखना है। अब दोस्तों बात करना है, यहाँ पे क्या बोला है, किस राज्य ने संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बहुत ही सिंपल है दोस्तों। तो बताइए दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा संतोष ट्रॉफी का खिताब किसने जीता है दोस्तों? कर्नाटक टीम ने जीता है। किसे हरा के जीता है दोस्तों? ये मेघालय टीम को हरा के जीता है संतोष ट्रॉफी का खिताब, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पे लिख के बता दिया कि संतोष ट्रॉफी का खिताब 2023 में कितने किसने जीता है? कर्नाटक राज्य ने मेघालय को हरा के जीता है। तो आप यहाँ पे इसे देख सकते हैं।